कपास के निर्यात में भारी इजाफा देखने को मिल रहा है और साथ ही इसके उत्पादन में कमी होने का अनुमान जताया जा रहा है। इसका क्या असर देखने को भाव पर मिलेगा, जानेंगे इस वीडियो में। नमस्कार, मैं हूँ शिवांगी और आप देख रहे हैं एमसूरवा एग्रो का डिजिटल पेज। कपास के उपज में 21 से 22 सीजन के दौरान लगभग 12 लाख टन पिछले साल के मुकाबले कम उत्पादन होने का अनुमान जताया जा रहा है, जिसका सीधा असर इसके भाव पर देखने को मिल सकता है। कपास के उत्पादन की दृष्टि से दक्षिण की काली मिट्टी का प्रदेश बहुत महत्वपूर्ण है। गुजरात, कर्नाटक, पंजाब, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश मिलाकर देश के उत्पादन का लगभग 90 प्रतिशत कपास उत्पन्न करते हैं। देश के लगभग 60 प्रतिशत कपास का उत्पादन केवल तीन राज्यों, गुजरात, महाराष्ट्र और आंध्र प्रदेश में होता है। अन्य मुख्य उत्पादक राज्य उत्तर प्रदेश और हरियाणा है। कपास संघ ने इस साल के लिए कपास उत्पादन के अनुमान घटाया है और खपत में भी कमी का अनुमान लगाया जा रहा है। तेलंगाना में सत्र के दौरान कपास उत्पादन में दो लाख गांठ, गुजरात और कर्नाटक में प्रत्येक में एक लाख गांठ की कमी आने का अनुमान है। देश के कई कपास उत्पादक राज्यों में फसल में कमी की वजह से इस साल कपास का उत्पादन पिछले अनुमान से भी कम रह सकता है। भारतीय कपास संघ ने इस साल के लिए कपास उत्पादन के अपने अनुमानों में कटौती की है। मुख्य रूप से तेलंगाना में अनुमानित उत्पादन कम होने के कारण सितंबर में समाप्त होने वाले चालू फसल वर्ष के लिए कपास उत्पादक अनुमान पाँच लाख गांठ घटाकर तीन सौ तैंतालीस दशमलव एक तीन लाख गांठ कर दिया। वहीं कपास फसल वर्ष अक्टूबर से लेकर सितंबर तक जारी रहता है। पिछले सत्र में कुल कपास उत्पादन पाँच सौ तिरपन लाख गांठ रहा था। वहीं निर्यात की बात करें तो कपास का निर्यात पिछले पाँच साल के मुकाबले सबसे अधिक किया गया है। उत्पादन में कमी होने और एक्सपोर्ट में इजाफा होने की वजह से स्टॉकिस्ट सब बहुत एक्टिव हो चुके हैं, जिस वजह से मंडियों में आवक सामान्य से कम बनी हुई है। आने वाले सीजन में बहुत सारे फसलों पर केंद्र सरकार ने एमएसपी बढ़ा दिया था, जिससे कपास 21-22 सीजन में लगभग दो सौ रुपये की बढ़त के साथ कपास माध्यम रेशा सत्तावन सौ छब्बीस रुपये और कपास लंबी रेशा साठ सौ पच्चीस रुपये प्रति क्विंटल तय किया गया है। कपास के उत्पादन में कमी का मुख्य कारण खराब मौसम है। पिछले साल हमने देखा भी था कि मानसून खत्म हो जाने के बाद भी भारी बारिश हुई और जनवरी माह में महाराष्ट्र गुजरात के तरफ ओलावृष्टि भी देखी गई थी, जिसके कपास के फसलों को काफी नुकसान का सामना करना पड़ा था। जिस तरीके से आंकड़े सामने आ रहे हैं, आगे भी कपास के भाव में हमें तेजी का ही रुख देखने को मिल सकता है। भारत कपास का उत्पादन करने में सबसे आगे है, उसके बाद चीन का नाम आता है, लेकिन भारत का कपास अच्छी क्वालिटी होने की वजह से निर्यात में हमेशा डिमांड में बनी रहती है। और जिस तरीके से कपास का एमएसपी बढ़ाया गया है, इससे भी इसके भाव में को एक सपोर्ट मिलेगा। भाव की बात करें तो गुजरात की मंडियों में 9000 से लेकर पंचानवे सौ तक का भाव अच्छी क्वालिटी में देखने को मिल रहा है। वहीं राजस्थान में 8000 से लेकर 9000 तक का भाव देखा जा रहा है। आगे इससे जुड़े कोई भी रिपोर्ट सामने निकल कर आती है तो आप तक जरूर पहुंचाएंगे। तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ।